Hello my dear friends, कैसे हो आप लोग? उम्मीद करता हूँ आप लोग अच्छे और स्वस्थ होंगे। आज हम लोग SSC CHSL exam 2022 में gk से पूछे गए प्रश्न को देखेंगे। अगर आप किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो आपको previous year question का प्रैक्टिस करना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि gk के प्रश्न ऐसे होते हैं जो बार बार एग्जाम में रिपीट किए जाते हैं। आइए हम लोग आज की क्लास को शुरू करते हैं। उससे पहले अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आपको इसी तरह आगे का क्लास कंटिन्यू मिलता रहे। अगला क्वेश्चन है, कर्क रेखा भारत के डैश राज्य से गुजरती है। ये प्रश्न SSC CHSL exam 2022 में पूछा हुआ प्रश्न है। इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? पंजाब नहीं होगा। इसके बाद महाराष्ट्र दिया गया है, ये भी नहीं होगा। छत्तीसगढ़ दिया गया, ये हो जाएगा राइट आंसर। केरल भी गलत हो जाएगा। आपको ये भी पता होनी चाहिए कर्क रेखा भारत के आठ राज्यों से होकर के गुजरती है। कौन कौन राज्य से होकर के गुजरती है उसको समझिए। पहला राज्य जिससे होकर के कर्क रेखा गुजरती है वो है गुजरात। इसके बाद राजस्थान आ जाएगा, इसके बाद मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, झारखंड, इसके बाद पश्चिम बंगाल, त्रिपुरा और मिजोरम। अब इसको समझिए मैप से। ये रहा भारत का मैप, इसको आप लोगों को जूम करके दिखा रहे हैं, ध्यान से समझिए। कर्क रेखा भारत के आठ राज्यों से होकर के गुजरती है। पहला राज्य हो जाएगा गुजरात, इसके बाद राजस्थान हो जाएगा, इसके बाद हो जाएगा मध्य प्रदेश का एरिया, इसके बाद छत्तीसगढ़ आ जाएगा, इसके बाद झारखंड आ जाएगा, इसके बाद वेस्ट बंगाल आ जाएगा, इसके बाद त्रिपुरा हो जाएगा, इसके बाद मिजोरम हो जाएगा। समझ में आ गया? अगला समझिए। अब अगला क्वेश्चन है, बिहार केसरी के नाम से किसे जाना जाता है? ये भी प्रश्न SSC CHSL exam 2022 में पूछा हुआ प्रश्न है। आपको ऑप्शन दिया गया है, ऑप्शन ए में दिया गया है लाला लाजपत राय, इसके बाद दिया गया है श्री कृष्ण सिन्हा, इसके बाद राजेंद्र प्रसाद, इसके बाद कर्पूरी ठाकुर दिया गया। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? आप लोगों को पता होनी चाहिए। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, बिहार केसरी के नाम से श्री कृष्ण सिन्हा को ही जाना जाता है। आपको ये भी पता होनी चाहिए लाला लाजपत राय को पंजाब केसरी के नाम से जाना जाता है। समझ में आ गया? अगला समझिए। अब अगला क्वेश्चन है, न्यूट्रॉन की खोज निम्नलिखित में से किसने की थी? आपको ऑप्शन दिया गया, ऑप्शन ए में दिया गया है जेम्स चैडविक दिया गया है, इसके बाद ई गोल्डस्टीन दिया गया है, इसके बाद नील्स बोर दिया गया है, इसके बाद अर्नेस्ट रेदरफोर्ड दिया गया है। इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? इसका राइट आंसर हो जाएगा option number A, James Chadwick ने न्यूट्रॉन की खोज की थी। इसको याद कैसे करना है उसको समझिए। इसको आपको याद रखना है एन सी से, एन से हो गया न्यूट्रॉन और सी से हो जाएगा चैडविक। इसके बाद गोल्डस्टीन के बारे में समझिए। गोल्डस्टीन ने खोज की थी प्रोट्रॉन की, पी से हो गया प्रोट्रॉन और इसको याद रखना है आपको पीजी से, पी से प्रोट्रॉन और जी से गोल्डस्टीन। इसके बाद अर्नेस्ट रेदरफोर्ड के बारे में समझिए। इन्होंने खोज की थी न्यूक्लियस की या फिर नाभिक की खोज अर्नेस्ट रेदरफोर्ड ने की थी। इतना बात समझ में आ गया। अगला समझिए। अब अगला क्वेश्चन है, भारत की कौन सी नदी बंगाल की खाड़ी में जाकर के मिलती है? आपको ऑप्शन दिया गया, ऑप्शन ए में दिया गया है नर्मदा नदी, इसके बाद दिया गया है गोदावरी नदी, इसके बाद दिया गया है माही नदी और इसके बाद दिया गया है तापी नदी। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी गोदावरी नदी। आपको ये भी पता होनी चाहिए नर्मदा नदी कहाँ पे जाकर के मिलती है। नर्मदा नदी जाकर के मिलती है अरब सागर में, इसके बाद माही नदी भी अरब सागर में मिलती है और तापी नदी भी अरब सागर में मिलती है। इसको मैप से समझिए, अच्छी तरह से समझ में आएगा आप लोगों को। ये है बंगाल की खाड़ी, इसके बाद ये है अरब सागर और गोदावरी नदी महाराष्ट्र के नासिक के पास त्र्यंबकेश्वर से निकलती है और बंगाल की खाड़ी में गिरती है। समझ में आ गया? अगला समझिए अब। अगला क्वेश्चन है, किस भारतीय लेखक ने प्रसिद्ध पुस्तक मानसरोवर लिखी है? आपको ऑप्शन दिया गया है, प्रेमचंद्र दिया गया है, इसके बाद गीता सहगल दिया गया है, यशपाल दिया गया है, इसके बाद रामप्रसाद बिस्मिल दिया गया है। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? इसका राइट आंसर हो जाएगा option number A, Premchandra. Premchandra की प्रसिद्ध पुस्तक है मानसरोवर। समझ में आ गया? अगला समझिए अब। अगला क्वेश्चन है, भारतीय परमाणु कार्यक्रम का जनक किसे माना जाता है? आपको ऑप्शन दिया गया होमो जहांगीर भाभा दिया गया, इसके बाद विक्रम साराभाई दिया गया, इसके बाद सीवी रमन दिया गया, इसके बाद वेंकट रमन राधाकृष्णन दिया गया है। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? इसका राइट आंसर हो जाएगा होमो जहांगीर भाभा। भारतीय परमाणु कार्यक्रम का जनक माना जाता है होमो जहांगीर भाभा को। इसके बाद विक्रम साराभाई के बारे में समझिए, इसको कहा जाता है अंतरिक्ष विज्ञान का जनक। इसके बाद सीवी रमन के बारे में समझिए, इसको 1930 में फिजिक्स का नोबेल प्राइज दिया गया था। यहाँ तक समझ में आ गया? आगे समझिए अब। अगला क्वेश्चन है, हड़प नीति या फिर विलय नीति या फिर डॉक्ट्रिन ऑफ लैप्स के नाम से किसे जाना जाता है? इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? आपको ऑप्शन दिया गया है लॉर्ड कॉर्नवालिस दिया गया है, इसके बाद लॉर्ड मिंटो दिया गया, लॉर्ड हेस्टिंग दिया गया, इसके बाद लॉर्ड डलहौजी दिया गया। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? लॉर्ड डलहौजी हो जाएगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। इसी को हड़प नीति या फिर विलय नीति या फिर डॉक्ट्रिन ऑफ लैप्स के नाम से भी जाना जाता है। अगला क्वेश्चन समझिए अब। अगला क्वेश्चन है, कौन सा पंचवर्षीय योजना महालनोबिस के विचारों पर आधारित थी? आपको ऑप्शन दिया गया है द्वितीय पंचवर्षीय योजना, इसके बाद दिया गया है प्रथम पंचवर्षीय योजना, इसके बाद तृतीय पंचवर्षीय योजना, इसके बाद चतुर्थ पंचवर्षीय योजना। इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होगा ये हमें कमेंट बॉक्स में बताइएगा। मिलते हैं हम लोग अगले क्लास में बेहतरीन क्वेश्चन के साथ।